जारकन सरकार के द्वारा सरकिल रेट के आधार पर होल्डिंग टैक्स ताई किये जाने के बाद कुडर्मा जिले का होल्डिंग टैक्स राज्य में सबसे अधिक हो गया है सरकिल रेट के आधार पर नए होल्डिंग टैक्स में आवासिय परिसर के लिए तीन से पांच गुना एवं वैवसाईक परिसर के लिए आठ से दस गुना तक की वरिधी हुई है बढ़े हुए होल्डिंग टैक्स को वापस लेने की मांग को लेकर फिशले कई महनों से निवर्तमान वाड पारसदों के अलावे अन्ने समाजिक संगठनों के दवारा विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है इसे कड़ी में गुरुवार को जुम्रेत लईया नगर परिसत के निवर्तमान वाड पारसदों ने होल्डिंग टैक्स कलेक्शन कमपनी रितिका प्रिंटेक प्रावेट लिमिटेड के रांची पटना रोड के दार सदन में संचालित कार्याले में तालाबंदी कर बढ़े हुए होल्डिंग टैक्स का विरोध जताया मौके पर निवर्तमान वाड पारसद बाल गोबिन मोधी अनुराक सिंग नीरश कर्ण विसाल सिंग उर्फ नीलू राजुयादव दिलिप वर्मा अरुन कुमार आसा देवी रिता देवी समीम आलम घंस्याम तुरी मुसलिम मिय गंदोरी रजक वाड पारसद प्रतनिदी प्रेम प्रकास समाजी कारेकरता कामिश्वर पांडे सिवम सिंग समेत अन्य कई लोग मौजूद थे कोई सुनवाई नहीं किसी भी जन्क परतनी थी इसकर आवाज नहीं उठाने के काम करें इसे निवर्दवान वार्ट परसदों ने एक कारिकरम किये थे पूल में बजारबंदी का आज ताला बंदी का कारिकरम है आगे हम लोग नगर परसद में भी ताला बंदी करेंगे आ तब तक सरकार का गाडलेन ने आजाए कि होल्डिंग टैक्स कम किया जाए, पूर्व के बहाती लिया जाए, तब तक हम लोग का आंदोलन यह चलता रहा है। पूर्वारे द्वारा सहर के सभी गन्मान लोगों से निवेदन किया जा रहा है कि जब तक सरकार द्वारा बड़े हुए होल्डिंग टैक्स को वापस नहीं लिया जाता है। तक आप लोग अभी कतकाल जमान नहीं करें और हम लोग अभी जो आंदोलन कर रहे हैं यह वोल्डिंग टैक्स घटाने के लिए तुसमें आप लोग सब मिलके हम लोग का मदद करें ताक ही वोल्डिंग टैक्स जो सरकार के द्वारा परताशित बिर्दित किया गया है इसक शबस्क्राइब नो और स्ट द बेल इकन नहीं सन अप्डेट